हाय, आप भी Equity Research में career बनाने का सोच रहे हैं मगर पूरी तरह से कंफ्यूज्ड हैं, कैसे मैं शुरुआत करूँ, क्या मेरा roadmap होगा, मुझे क्या चीज़ें सीखनी है, जॉब कैसे लगेगी, अगर लग गई तो क्या होगा, क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, ये सब मैंने कवर करा है इस पर्टिकुलर सेशन में। Hi, this is Parth Harman, welcome to the Valuation School channel. बिना किसी देरी के फटाफट शुरू करते हैं। हाँ जी, तो करें start. How to make career in equity research. Step by step guidance रहेगी, मैं आपको एकदम धीरे धीरे करके समझाऊंगा कि आप आने वाले कुछ समय में और I would say अगले एक साल 2024 में आप एक Equity Research career की तरफ कैसे प्रोग्रेस हो सकते हैं, कैसे आप धीरे धीरे बढ़ सकते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि यार अपने को बनना क्यों है, क्या ऐसा हो गया मेरी लाइफ में कि मैंने सोचा कि मेरे को Equity Research के अंदर career बनाना है। अब देखो, दो तीन चीज़ें हो सकती है। नंबर वन, एक तो मैंने हमेशा दूसरों को देखा, ठीक है, मैंने दूसरों को देखा और मुझे लगा कि ये तो बहुत पैसा कमा रहा है, you know he is earning a lot of money and इसीलिए मेरे को इसके अंदर जाना है। तो ये हर्ड मेंटेलिटी अगर है तो साइड में हो जाना, ये सज़ा बन जाएगी, मज़ा नहीं बनेगी आपके लिए। Equity Research इतना इतना ज़्यादा चैलेंजिंग वर्क है, ठीक है। दूसरा एक रीज़न हो सकता है कि I have, I really have that passion, right. मेरे को पैशन है कैपिटल मार्केट्स में, ठीक है, मेरे को रियल मेरा एक पैशन है कि मेरे को कैपिटल मार्केट्स में ही career बनाना है, मुझे इर्द गिर्द रहना है स्टॉक मार्केट के। मैं चाहता हूँ कि स्टॉक मार्केट में जो होता हो जो नहीं होता हो वो मेरे रोज़मर्रा के काम के अंदर इंक्लूड हो जाए, ठीक है। मैंने थोड़ा सा और ख़ुद को क्लोजअप कर लिया है। तो सबसे पहले तो है ना अपन इसके प्रोज देखते हैं। प्रोज का मतलब ये है, you got opportunity to see the stock market. आपको पास है ना एक हमेशा एक अपॉर्चुनिटी रहेगी स्टॉक मार्केट को देखने की फ्रॉम द अदर साइड, ठीक है, मतलब not as a retailer, as a participant, as one of the major stakeholder, ठीक है। दूसरा ये है नेटवर्किंग जो इसमें रहेगी आपकी वो एकदम टॉप नॉच रहेगी over a long period of time. तीसरा ये है अगर आप ठीक ठाक कर गए अपने career में Equity Research के अंदर तो ultimately you will know what not to do to lose money. आप पैसा बनाना सीखो या ना सीखो वो एक अलग विषय है, ठीक है, क्योंकि क्या कारण होता है ना, लोगों का पैसे को लेके परसेप्शन सबका अपना अपना यूनिक होता है, तो आप वो सीखो ना सीखो दैट्स अ डिफरेंट थिंग, लेकिन आप ये समझ जाओगे कि आपको क्या नहीं करना है अगर आपको पैसा लूज नहीं करना है। इसमें जो सबसे बड़े कौन है आई वुड से, वो कौन ये है कि it requires hell lot of reading. आपको बहुत पढ़ना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। अगर आपको पढ़ने में मज़ा नहीं आता, because you need to understand equity के बाद रिसर्च भी तो लगा हुआ है, इट्स अ रिसर्च, ठीक है, तो आपको बहुत डीप डाइविंग करनी पड़ेगी and you need to start your day, ठीक है, start your day at seven, seven A M. आपको अपना दिन सुबह सात बजे स्टार्ट करना पड़ेगा, ठीक है। ये एक रिक्वायरमेंट रहती है। तो अगर इन दोनों चीज़ों के लिए आप नहीं हो तो आप प्लीज़ और प्लीज़ Equity Research के अंदर अपना career बनाने की उम्मीद भी मत रखो खुद से, ठीक है। और इसके लिए प्रयासरत भी मत रहो, इसके लिए ट्राई भी मत करो। पूरे सेशन का ऑब्जेक्टिव ही ये है कि आपके माइंड में क्लैरिटी देना कि Equity Research क्या होता है, ठीक है। एंड गोल क्या है, मतलब आप मेरे को ये समझो कि as a equity research analyst बन के मेरा एंड गोल क्या है। तो मेरा एंड गोल है किसी फर्म में रिसर्च एनालिस्ट बनना, ठीक है, that could be my end goal. Research analyst का जॉब, मैं आर ए बोलता हूँ अब, ठीक है, या फिर आर ए की प्रैक्टिस, या मैं खुद का आर ए बन के अपने नाम से अपनी फर्म खुद की खोलूंगा, ग्रो मोर नहीं, ग्रो मोर नहीं, ठीक है, कोई दूसरी फर्म अच्छे नाम से, ठीक है। और मैं लोगों को एडवाइजरी दूंगा, रिसर्च एडवाइजरी दूंगा, मैं मेरे खुद की, uh, you know advisory services run करूंगा। एंड क्योंकि यहाँ तो मैंने यहाँ लगा दिया एंड, मेरे दो एंड गोल हैं। एक तो ये है कि मुझे या तो जॉब चाहिए या फिर मैं भाई खुद के आरए की प्रैक्टिस शुरू करूँगा। मेरे नेटवर्किंग है, फादर वगैरह अगर ऑलरेडी एल आई सी एजेंट वगैरह कोई है या ऐसा कोई है घर में जो काफ़ी you know, अ, जिनके ब्रॉड लेवल ऑफ ऐसे लोग हैं जो पैसा लगा सकते हैं, तो डेफिनेटली आपको आरए की प्रैक्टिस एक्सप्लोर करनी चाहिए। लेकिन इन दोनों केसेस के अंदर आपको एक चीज़ और करनी पड़ेगी, वो रहेगा SEBI registered investment analyst licence, ठीक है, ये आपको लेना पड़ेगा सर, और ये लेना ही लेना पड़ेगा। ये this is something which you need in both of the condition, कि आप जॉब करो या प्रैक्टिस करो, तो हमारा एंड गोल जो है ना, वो हमारा एंड गोल है धीरे धीरे इसकी तरफ बढ़ना, ठीक है, टुवर्ड्स सेबी बढ़ना। आप समझ लो, आप इक्विटी से रिलेटेड कोई भी काम अगर कर रहे हो तो आप हाईली रेगुलेटेड एनवायरनमेंट में ऑपरेट करने जा रहे हो आपकी पूरी life. The only thing which you need to do throughout your life is to do compliances. आपको कंप्लायंस फॉलो करने हैं, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि आपको N I S M research analyst program जो है वो आपका स्टेपिंग स्टोन रहेगा, ठीक है। ये तो आपको करना ही करना है, नो मैटर what. मतलब बिलीव मी, मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि कोई ये करने से आपका, अ, you know कि बहुत ज़्यादा वैल्यू एडिशन हो रहा है मेरे रेज्यूम में, but this is the thing which is very mandatory, it is like a stepping stone. अब देखिए मुझे N I S M research analyst exam क्यों करना है, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़, तो सबसे पहला कारण और सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट रीज़न जो है वो ये है कि ये तो सेबी की रिक्वायरमेंट है, क्योंकि अगर आपको सेबी का रजिस्टर्ड इन्वेस्टमेंट एनालिस्ट लाइसेंस चाहिए, जिसके बारे में बात करूंगा आगे, तो ये उसके लिए आपको ये सर्टिफिकेट देना पड़ता है। इसलिए आपको N I S M R A certificate exam clear करना है। दूसरा, we want to test the waters. हम Equity Research हमारे लिए बना है कि नहीं बना है, ठीक है, Equity Research हमारे लिए बना है कि नहीं बना है, हम ये चीज़ चेक करना चाहते हैं, ठीक है। हम ये चीज़ अच्छे से चेक करना चाहते हैं कि whether this particular thing is meant for me और नॉट। तो उसके लिए N I S M registered analyst exam से बेटर कुछ भी नहीं है। उसका रीज़न बताता हूँ, जो करिकुलम है वो करिकुलम और जो कवरेज है वो उन सारे के सारे फाउंडेशनल और I would say कि जो मेन कोर कंसेप्ट्स होते हैं उन सभी के ऊपर बेस्ड है, ठीक है। तो आपको छोटे छोटे छोटा छोटा लेवल पे हर चीज़ का बेसिक समझने मिलेगा इस पर्टिकुलर एग्जाम से, आपकी एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप होगी इस पर्टिकुलर एग्जाम से, ठीक है। तो ये दो कारणों से बहुत ज़रूरी है। छोटा सा एग्जाम होता है, फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ शायद रजिस्ट्रेशन फीस होती है। मैं एक dedicated video N I S M R A पे लेके आऊँगा और आपके लिए एक बहुत बड़ा सरप्राइज भी है, तो आप प्लीज़ एंड तक बने रहना, ठीक है। अब ये तो हो गया, मेरे को रोड मैपिंग क्या करनी है, इसके अलावा और क्या करना है। N I S M R A fifteen exam is one thing, but I need to upskill myself also, right? क्योंकि जैसे मैं सर्टिफिकेट की बात करूंगा तो सर्टिफिकेशन वाला काम हो जाएगा। तो मेरे को अपस्किलिंग के लिए क्या करना है, क्या क्या चीज़ें हैं जिनमें मेरे को अपस्किलिंग करना है अगले एक साल में या जितना भी टाइम आप अपने लिए टारगेट कर रहे हो कि भाई आपको इकोनॉमी का ओवरव्यू लेते आना चाहिए। मतलब कल को अगर आपको कोई एक असाइनमेंट दे दे कि मेरे को एक काम करो, आप ब्राज़ीलियन इकोनॉमी के बारे में एक वन पेजर टीजर बना के दो, तो वो आपको करते हुए आना चाहिए प्रॉपर, ठीक है। आपको किसी भी कंपनी का रेड फ्लैग एनालिसिस करते हुए आना चाहिए, आपको किसी भी कंपनी के बेसिक फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को इंटरप्रेट करते हुए आना चाहिए। मैं यहाँ पर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाने की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को इंटरप्रेट करने की बात कर रहा हूँ, ठीक है, कि आपको समझ में आना चाहिए कि क्या चल रहा है कंपनी में। आपको, आपको रेड फ्लैग एनालिसिस करते हुए आना चाहिए, आपको सेक्टर का ओवरव्यू लेते हुए आना चाहिए, आपको समझ में आना चाहिए कि एक सेक्टर है उसका आप क्या चल रहा है सेक्टर में, whether the sector is facing the tailwind और the head headwinds. अब सर ये टेलविंड और हेडविंड्स क्या होते हैं एग्जैक्टली समझ रहे हो आप? आपको रेशियो एनालिसिस करते आना चाहिए, आपको कौन मेरे शेयर होल्डर के पैसे को संभाल रहा है, अल्टीमेटली मैनेजमेंट है जो धंधा कर रहा है, तो ये मैनेजमेंट कौन है, इनकी क्वालिटी क्या है। अगर कोई आपको बोलता है एक फॉर एग्जाम्पल कि आप एक वन पेजर मुझे बना के दो जिसके अंदर आप है ना टाइटन की अर्निंग्स क्वालिटी के ऊपर कमेंट्री लिख के दो, तो क्या आप टाइटन की अर्निंग्स को असेस करते हुए एक वन पेजर बना सकते हो, या किसी भी कंपनी को असेस करते हुए एक वन पेजर बना सकते हो? That is something which is required for equity research. Are you getting my point? और सबसे इंपॉर्टेंट, क्या आप स्टोरी टेलिंग कर पा रहे हो थ्रू रिपोर्ट्स?
ये सब चीज़ें हैं जो आपको अपस्किलिंग करनी है, ठीक है। This is something which you need to upskill and for that I would say तीन स्टेप का मॉडल है अपना, बहुत सिंपल मॉडल रहता है और हमेशा यही रहता है, इसी को फॉलो करना। सबसे पहले आप खुद को अपस्किल करो, ठीक है। फिर get noticed, get noticed in the eye of recruiter. इतना शोर है, इतना नॉइज है जिसकी कोई हद नहीं, आपको अपना रास्ता खुद बनाना पड़ेगा। You need to get noticed in the eye of recruiter. और एक बार जब आपको इंटरव्यू का कॉल आ जाता है तब पूरी जान लगा के अपने रिसर्च को डिफेंड करो, ठीक है। जैसे अगर गेट नोटिस्ड की बात करूं तो नोटिस आप होगे a thorough equity research report, ठीक है। एक थॉरो रिपोर्ट बनाओ, उससे you will get noticed when you send the report along with the resume और you send the report to someone for your review or to take their feedback, right? But you will clear the interview, ठीक है, clear the interview through the depth of your research, कि आपने रिसर्च में कितना, कितने डेप्थ और कितनी डीप में जाके रिसर्च करी। मैं एक एग्जांपल देता हूँ। There is this student who was placed in institutional equity research of one of the top equity research firms in the country, ठीक है, बहुत बड़ी कंपनी में लगा हो। दो राउंड ऑफ इंटरव्यू है, उसने अपने रेज्यूम में लिखा था कि मैंने दो कंपनीज पे थॉरो रिसर्च किया है, एक जुबिलेंट फूड वर्क पे, सॉरी एक वरुण बेवरेजेस पे और एक लॉरस लैब्स पे। पहला राउंड ऑफ इंटरव्यू हुआ, चार घंटे चला, चार घंटे में वरुण बेवरेजेस पे बात हुई, फोर आवर्स। क्या आपने इतना समझा है अपनी कंपनी के बारे में कि आप तीन घंटे चार घंटे किसी से कन्वर्जेशन कर पाओ? क्योंकि इंटरोगेशन, इंटरव्यू, समझ रहे हो, जब चार घंटे का इंटरव्यू होता है ना तो वो interview question and answer mode में नहीं होता है, वो कन्वर्जेशन में कन्वर्ट हो जाता है ऑटोमेटिकली, ह्यूमन नेचर है। फिर सेकेंड राउंड ऑफ इंटरव्यू उसमें लॉरस लैब्स उसने तीन घंटे खोल के रखा। मैं मजाक, I am not overstating this, this could be outlier, सबका इंटरव्यू ऐसा नहीं होता है, बट आपकी क्या वो लेवल ऑफ प्रिपरेशन है कि कभी अगर कल आपको आपका लकी ड्रॉ निकल जावे तो क्या आप तैयार हो उस चीज़ के लिए? That is something which is very important, ठीक है। तो हमें हमारा अपस्किलिंग करना है, अपस्किलिंग करके बहुत डेप्थ में रिसर्च करना है, एक शानदार रिपोर्ट बनानी है और हमारे रिसर्च को डिफेंड करना है। ये सब काम आपको करना चाहिए। ये सब काम हम लोग हमारे यूजुअल cohort में भी करते हैं, एडवर्टाइजमेंट नहीं कर रहा हूँ लेकिन जस्ट आपको इन्फॉर्म कर रहा हूँ, काफ़ी सारे लोग पूछते हैं। तो हमारा अपकमिंग cohort अगर आप Equity Research पे ज्वाइन करना चाहते हो तो आप नीचे कमेंट में या नीचे डिस्क्रिप्शन में आप लिंक पे क्लिक कर सकते हो, ठीक है। सेबी रजिस्टर्ड एनालिस्ट जो मेरा अल्टीमेट गोल है उसके लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा? देखो यार, उसके लिए ना कुछ कुछ पैरामीटर्स हैं, जो मेन पैरामीटर्स है, जो अभी आपका मेन एक कंसर्न है, वो मैं अभी आपको समझा देता हूँ। बाकी अपन, बाकी तो फिर बहुत सारी चीज़ें हैं, जब आपका सही समय आएगा तो डेफिनेटली कोई ना कोई होगा हेल्प करने के लिए। तो सबसे पहले तो यहाँ तो आपका पोस्ट ग्रेजुएट होना चाहिए, या फिर आपके पास अगर अंडर ग्रेजुएशन डिग्री है तो अंडर ग्रेजुएशन डिग्री में आपका फाइव इयर्स का वर्क एक्स होना चाहिए capital market related, financial market, capital market related, कहीं ब्रोकर के यहाँ काम करा हुआ हो, किसी रिसर्च एनालिस्ट के अंडर में काम करा हुआ हो, इस तरह का, ठीक है। एंड साथ में आपको N I S M R A fifteen जो एग्जाम अपन ने बोला है उसका सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है, पास सर्टिफिकेट चाहिए। इसके अलावा जो आपकी नेटवर्थ है, नेटवर्थ मतलब आपकी टोटल असेट्स माइनस लाइबिलिटीज, ये आपकी वन लाख होना चाहिए। मैं इंडिविजुअली अज्यूम करता हूँ कि सब इंडिविजुअल्स ही हैं। जो फीस होती है वो एप्लीकेशन करने पे, ये तो कोई भी अप्लाई कर सकता है, एप्लीकेशन की फीस फाइव थाउजेंड होती है। एक बार अगर आपकी एप्लीकेशन अप्रूव हो जाती है तो लाइसेंस की फीस टेन थाउजेंड होती है for five years I believe, ठीक है। इसमें कुछ ऊपर नीचे हो सकता है। अब देखना, सेबी का जो लाइसेंस है ना वो ऐसे तो मिलना इट्स नॉट दैट ईजी, मतलब सेबी कोई हलवा तो बांटता नहीं है। तो लाइसेंस भी है ना, सेबी जो आरए का लाइसेंस देता है वो दो क्लास में देता है, एक देता है इंडिपेंडेंट लाइसेंस और एक देता है ग्रुप लाइसेंस, ठीक है। ग्रुप लाइसेंस का मतलब क्या है, से फॉर एग्जांपल आपने रिसर्च फर्म ज्वाइन करी मोतीलाल ओसवाल, अब Motilal Oswal is already a SEBI registered entity, ठीक है। तो मोतीलाल ओसवाल के जो काम करने के तरीके हैं, जो भी कंप्लायंसेज हैं, वो सब सेबी के अकॉर्डिंग है। आप मोतीलाल ओसवाल में एज अ एम्प्लॉय आए हो तो मोतीलाल ओसवाल क्या करेंगे ना, आपके लिए अप्लाई करेंगे group licence, but that group licence of SEBI is only valid till the time you working in Motilal Oswal, समझ रहे हो आप। तो दिस, ये भी मिल जाएगा आपका, अगर आप जॉब पे जा रहे हो तो this is a very tough nut to crack honestly, ठीक है। अभी इतने फ्रॉड्स और इतने सब चल रहा है कि SEBI is very you know very stringent, but anyways apart from that मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूँ कि आप अपना career का जर्नी स्टार्ट करो, N I S M R A fifteen exam से स्टार्ट करो। कल मतलब इसके बाद का जो एक video है इमीडिएटली वो मैं लेके आ रहा हूँ N I S M R A fifteen exam का पूरा डेप्थ में समझाने के लिए, और उसके बाद आपके लिए एक बहुत बड़ा सरप्राइज होगा। तो अगर आप Equity Research में अपना career बनाना चाहते हो, सोच लिया है बिल्कुल, और आपने एक I would say एक प्लेज ले लिए खुद से कि नहीं करना तो यही है, फिर अगर करना है तो, तो I will always be here for you. And, uh, यहाँ तक अगर video देख रहे हो और अगर लाइक करके नहीं जाओगे तो काम कैसे चलेगा मेरे भाई, आप खुद सोचो, चलेगा क्या? बिल्कुल नहीं चलेगा, ठीक है। तो फटाफट लाइक करो, कमेंट में लिखो क्या आप N I S M registered analyst fifteen exam के बारे में पूरा roadmap समझना चाहते हो कि उसको कैसे पढ़ना चाहिए, ठीक है, उसको पढ़ने का क्या सही तरीका है एंड कैसे मैं उसकी प्रिपरेशन करूँ एग्जाम की कि मैं वन शॉट में वो एग्जाम क्लियर करूँ, ठीक है। तो हम मिलते हैं आपसे अगले video में। This is Parth Verma signing off.